नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। चलिए ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर चुका हूं, आप लोग जितने लोगों ने देखा होगा तो। और एक मेरे पर्सनल रिकमेंडेड है और स्टॉक्स जिन पे काफ़ी अच्छा पैसा बना सकते हो। आज के लिए भी था, काफ़ी सारे लोगों ने Tatasteel और टाटा केमिकल्स पर बनाया, काफ़ी सारे लोगों ने पैसा बनाया। मैंने खुद भी पैसा काफ़ी सारे लोग को ट्रेड मैंने दिया था Tatasteel और टाटा केमिकल्स पर। टाटा केमिकल्स मैंने जहाँ से शॉर्ट करवाया था एग्जैक्ट दो तीन रुपये के नीचे ही, जहाँ पर हाई लगाया वहाँ से दो तीन रुपये नीचे ही हमने शॉर्ट किया था। एटी, एट एटी नाइन से हमने शॉर्ट पे थे और वहाँ से ही वो मार्केट करीबन दो तीन रुपये ऊपर जाके, <clears throat> क्योंकि मेरा प्लान था वही ninety three, ninety, ninety three के आसपास जाएगा, बट मैंने एटी एट, एटी पैसा यानी कि एटी एट के आसपास मैंने शॉर्ट किया क्योंकि मुझे पता था वो नीचे आएगा, क्योंकि अभी होल्ड है, कुछ लोगों का होल्ड है, फ्यूचर्स वगैरह भी होल्ड है और हमने कैश में प्रॉफिट बुकिंग कर दी। तो कल के लिए कल के लिए देखते हैं कल कौन से लेवल्स पर आप ट्रेड कर सकते हो, खास करके मार्केट में, आ, खास करके आपको क-, कौन से लेवल पर आप ट्रेड कर सकते हो, कैसे पैसा बनेगा वो चीज़ हम लोग देखेंगे अभी। खास करके IndusIndbank अभी थोड़ा नेगेटिव दिखा रहा है आपको, कैंडल भी ख़राब बना है। मैंने कल भी कहा था कि सेलिंग के लिए अभी थोड़ा नीचे आ सकता है, बट आपको लेवल्स के हिसाब से ट्रेड करना है। तो पहले IndusIndbank से स्टार्ट करते हैं, वीडियो को स्किप मत करिए, शुरू से आखिर तक देखिए, जो भी लेवल्स बताऊंगा वो लेवल्स नोट करके ट्रेड ज़रूर कर लीजिए उनके ऊपर। पहला सपोर्ट रहेगा 1016। अगर IndusIndbank 1016 के नीचे चला आता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा वन, अ, वन थाउजेंड सेवन, दूसरा रहेगा नाइन नाइन्टी एट, तीसरा रहेगा नाइन एट्टी सिक्स। याद रखिए अगर IndusIndbank 1016 के नीचे चलाता है सेल कर सकते हो thousand seven, nine, nine ninety eight और thousand nine, nine eighty six, यहाँ तक आपको टारगेट रहेंगे। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा 1023 आपका रेजिस्टेंस रहेगा। जैसे ही 1023 के ऊपर चलने लगता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा thousand twenty nine rupees ninety पैसा, तो 1030 आप पकड़ के चलिए। जैसे ही 1030 के ऊपर भी चलता है thousand thirty six eighty पैसा का भी एक टारगेट है और thousand forty three seventy five पैसा। काफ़ी नज़दीक नज़दीक टारगेट में इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ से थोड़ा ये धीरे धीरे करके ये ऊपर उठने की कोशिश कर सकता है। तो ध्यान रखिए 1023 के ऊपर चले तो बाई करना है। 1030 पहला टारगेट, दूसरा टारगेट रहेगा thousand thirty six eighty पैसा, तीसरा रहेगा thousand forty three seventy five पैसा। तो गाइस सपोर्ट रेजिस्टेंस जो भी था मैंने क्लियरली आपको बता दिया हूँ। ध्यान से आप लोगों को सपोर्ट रेजिस्टेंस नोट करके ट्रेड करना है। और अगर वीडियो मेरा पसंद आता है वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ही ज़रूर रखिएगा।
चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा भारत पेट्रोलियम। देखिए बीपीसीएल ने काफ़ी अच्छा एक यहाँ पर बॉटम बनाया, काफ़ी अच्छा एक हमारे लिए एक सपोर्ट लिया 40 के ऊपर। मैं तो 48, 45, 48 से हम लोग हम पहले प्लान कर रहे थे। अभी देखिए 40 के ऊपर काफ़ी अच्छा सपोर्ट लेके अभी ऊपर की लूट ले। अभी अभी आपके सामने एक अच्छा ब्रेकआउट लेवल है। आज मार्केट ने ब्रेकआउट दिया बट सस्टेन नहीं किया हुआ है, अभी भी होल्डिंग पर है। 460 से हमने आ, कुछ पोजीशन कैरी किए हैं कल तक, और आज अच्छा खासा मिल रहा था 67, 60, 66, 67 के आसपास हमें काफ़ी पाँच छः छः रुपये के आसपास हमें एक अच्छा टारगेट मिल रहा था। बट स्टिल हम लोग अभी वेट कर रहे हैं। मुझे लगता है कि 470 के ऊपर आपको बीपीसीएल को जाना चाहिए। मेरे ख्याल से 470 के ऊपर 72, 75 या 78 वहाँ तक जाने जाने के बाद हम लोग यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए, क्योंकि ये फर्स्ट अटैम्प्ट क्रॉस नहीं कर पाए, सेकेंड अटैम्प्ट, थर्ड अटैम्प्ट, अब ये फोर्थ अटैम्प्ट है। ऑलरेडी ब्रेकआउट हो चुका है और सस्टेन नहीं किया हुआ, बट मुझे लगता है कल ओपन होते ही ये 75 के ऊपर जाने की कोशिश डेफिनेटली करेगा। तो हम लोग अभी एनालिसिस करेंगे लेवल्स क्या है कल के लिए और कल कौन से लेवल पर ट्रेड कर सकते हैं। याद रखिए 461.30 पैसा आपका सपोर्ट का काम करेगा कल के लिए बीपीसीएल। अगर 461.30 पैसा के नीचे चलता है आप लोग सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा 455, 448, यहाँ तक आपको दो टारगेट रहेंगे, जो कि मुझे नीचे के लिए उम्मीद नहीं है। याद रखिए 461.30 पैसा के नीचे जाएगा तभी आपको सेल करना है, अदरवाइज आपको 461 के ऊपर अगर मौका मिलता है तो बाय कर सकते हो। और पहला टारगेट रहेगा 455, 448, यहाँ तक दो टारगेट। रेजिस्टेंस रहेगा 467.60 पैसा। याद रखिए अगर इसके नीचे ओपन होके अगर 467.60 पैसे के ऊपर चलने लगता है, अगर फ्लैट ओपन करके, तो आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 472, दूसरा रहेगा 475, तीसरा रहेगा 478 75 पैसा। याद रखिए अगर बीपीसीएल 467.60 पैसा के ऊपर चलने लगता है आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 472, दूसरा रहेगा 475, तीसरा रहेगा 478 75 पैसा। I hope guys जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था मैंने क्लियरली बता दिया हूँ। ध्यान रखिए एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पर हो हो, हो चुका है और हो सकता है कल के डेट पर एक यहाँ पर इसके ऊपर एक अच्छा क्लोजिंग 470 के ऊपर एक अच्छा क्लोजिंग आ सकता है, जैसे कि Tatasteel ने किया। और मे बी ये बीपीसीएल में भी एक अच्छा खासा ब्रेकआउट होने के बाद एक अच्छा टारगेट आपको मिल सकता है। मे भी आगे चल के ये 480, 490, 500 भी क्रॉस कर देगा। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर। अगर वीडियो पसंद आता है वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।
चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मुझे लगता था कि यहाँ से धीरे धीरे करके स्टेट बैंक को उठना चाहिए, बट एक सडनली एक सेलिंग प्रेशर आपको देखने को मिला है। बट आपको एक चीज़ ध्यान में देना है कि आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस के बेसिस पे ट्रेड करना है, ना कि आपको मन मर्जी करना है कि नीचे जाएगा सेल करो, ऊपर जाएगा बाय करो। सपोर्ट रेजिस्टेंस के हिसाब से ट्रेड कर लीजिएगा। और मुझे लगता है अभी भी कि सपोर्ट ये ले सकता है four twenty three twenty four के आसपास अभी सपोर्ट ले रहा है। तो कल के लिए मैं लेवल्स आपको बता देता हूँ। अगर SBI four twenty four के नीचे सस्टेन होता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा फोर ट्वेंटी वन सेवेंटी पैसा और उसके नीचे भी चलता है फोर वन सेवन और उसके नीचे चलता है फोर वन फाइव से लेकर फोर वन ज़ीरो के आसपास ही जा सकता है। याद रखिए SBI अगर four twenty five twenty four के फोर ओके फोर ट्वेंटी फोर के नीचे अगर सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा फोर ट्वेंटी वन सेवेंटी पैसा, दूसरा रहेगा फोर वन सेवन, तीसरा रहेगा फोर वन फाइव और फोर वन ज़ीरो, यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा फोर ट्वेंटी नाइन। जैसे ही फोर ट्वेंटी नाइन के ऊपर चलने लगता है आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा फोर थर्टी फोर, दूसरा रहेगा फोर थर्टी सिक्स फोर्टी पैसा। याद रखिए अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 429 के ऊपर चलता है डायरेक्टली बाय कर सकते हैं 434, 436, 40 पैसा, यहाँ तक ही जा सकता है। I hope guys जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था मैंने क्लियरली बता दिया हूँ, ध्यान से आप सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर ट्रेड कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा Tatasteel. देखिए Tatasteel में तो ऐसा कुछ छुपने छुपाने जैसा कुछ काम ही नहीं था और हमने आज हमने काफ़ी अच्छा ट्रेड बनाया, जैसे कि सेल किए थोड़ा बहुत, बाइंग साइड में थोड़ा पहले ही बाइंग कर दिए थे काफ़ी ऊपर, और काफ़ी सारे लोगों को आज भी काफ़ी अच्छा पैसा बना है। इवन हम लोग अभी थोड़ा बहुत क्वांटिटी होल्ड भी किए हैं, जैसे हमने फिफ्टीन सॉरी हमने दोबारा काफ़ी सारे लोगों ने एक को मैंने चौदह सौ अस्सी अस्सी पचासी के आसपास हमने अगेन बाई किया था, फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास प्रॉफिट बुक किया। अगेन हमने फिफ्टीन ज़ीरो फाइव के आसपास बाइंग करके फिफ्टीन पंद्रह पंद्रह सौ पंद्रह के आसपास हमने प्रॉफिट बुकिंग किया। उसके बाद काफ़ी ऊपर चला गया, फिर भी हमने उसको छोड़ दिया। अगेन हमने फिफ्टीन हंड्रेड थर्टी के आसपास हमने शॉर्ट किया था, करीबन हमने सोलह सत्रह के आसपास, सॉरी वही छब्बीस सत्ताईस के आसपास हमें जब मिला स्टॉप लॉस हमने ट्रेल किया। I think twenty twenty two के आसपास ये एग्जिट हुआ होगा। तो करीबन फोर टू फाइव टाइम हमने यहाँ पर प्रॉफिट बनाया है, चार पांच बार हमने यहाँ पर पैसा कमाया है। तो आप लोग भी कमा सकते हो, आप लोग सिर्फ लेवल्स के ऊपर फॉलो करिए कैसे आपको लेवल्स के ऊपर काम करना है। अगर किसी को ट्रेनिंग की ज़रूरत है, मेरा डिस्क्रिप्शन पे ईमेल आईडी मेंशन हुआ है, आप लोग ईमेल आईडी उठाइए और आप लोग डायरेक्टली मुझे मेल करिए, आपके डिटेल्स आपको आपको मिल जाएंगे कि मेरा ट्रेनिंग फ़ीस क्या है, क्या चीज़ है, सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। और कैसे आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर काम करना है, कैसे आपको ट्रेड लेना है, परफेक्ट ट्रेड कैसे बनेगा, टाइमिंग क्या होना चाहिए, वो सारा चीज़ आपको वहाँ पर सिखाऊंगा। कैसे एनालिसिस करना है, खुद आप कैसे एनालिसिस करके लेवल्स निकाल सकते हो। तो गाइस चलते हैं सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर और पहला सपोर्ट रहेगा आपका Tatasteel का पंद्रह सौ अट्ठारह, फिफ्टीन हंड्रेड वन एट। याद रखिए वन फाइव वन एट आपका सपोर्ट का काम करेगा कल के लिए। कल जैसे ही Tatasteel वन फाइव वन एट के नीचे चलता है आप लोग सेल कर सकते हो, आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा one five zero three twenty five पैसा और <clears throat> one five one five one eight के नीचे अगर जाता है one five zero three twenty five पैसा पहला टारगेट। दूसरा टारगेट रहेगा one four eight seven sixty पैसा। याद रखिए Tatasteel अगर one four one five one eight के नीचे जाता है one five zero three one four eight seven sixty पैसा, वन फोर सेवन टू यहाँ तक भी जा सकता है, बट अभी उम्मीद नहीं है। अभी पंद्रह सौ तीस के ऊपर भी काफ़ी अच्छा टारगेट है, वहाँ तक मेरा टारगेट है, तो आप लोग उसी टारगेट के हिसाब से आप लोग प्लानिंग कर सकते हो। रेजिस्टेंस रहेगा one five three four fifty पैसा। जैसे ही one five three four fifty पैसा के ऊपर Tatasteel चलने लगता है बाय कर सकते हो। वन फाइव फाइव वन पहला टारगेट, दूसरा टारगेट रहेगा वन फाइव सिक्स सेवन, तीसरा रहेगा वन फाइव एट थ्री। याद रखिए Tatasteel अगर one five three four fifty पैसे के ऊपर चलने लगता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा वन फाइव फाइव वन, दूसरा रहेगा वन फाइव सिक्स सेवन, उसके ऊपर चलता है वन फाइव एट थ्री। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था मैंने क्लियरली बता दिया हूँ, खास करके आप लोग ट्रेड ज़रूर लीजिएगा। और किसी को अगर फ्री Telegram Channel पर भी ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा टाटा केमिकल्स। टाटा केमिकल्स में काफ़ी अच्छा मज़ा आया आज थोड़ा बहुत सेल करके, क्योंकि जहाँ से मैंने प्लान किया था I think जैसे ये एट एटी के आसपास ये ओपन हुआ, अगर आप पंद्रह मिनट का चार्ट एक बार ओपन करके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि पंद्रह मिनट के चार्ट में कैसे कहाँ पर ये ट्रेड होना स्टार्ट हुआ। ये देखिए नौ पंद्रह का कैंडल है, जैसे इसने ओपन किया, जब ऊपर जा रहा था मैंने शॉर्ट करवाया। मुझे काफ़ी सारे लोगों ने मुझे दो तीन जन ने पूछा मुझे, सर ये तो ऊपर जा रहा है, काफ़ी अच्छा लेवल पर जा रहा है, आप बाइंग के जगह शॉर्ट क्यों करवा रहे हो? क्योंकि मुझे पता है कि ये कहाँ से ये नीचे आने की कोशिश करेगा। तो I think eighty eight, eighty seven के आसपास ये चल रहा था, eighty eight, eighteen, eighty nine के बीच में ही था, हमने शॉर्ट किया, तब ये दो तीन रुपये ऊपर गया, उसके बाद नीचे आया। अभी भी होल्डिंग पर है, तो हम लोग देखते हैं फ्यूचर्स भी होल्डिंग पर है, कैश में तो हमने निकाल दिया है, और देखते हैं ये कल कहाँ तक आ सकता है। मेरे ख्याल से एट सिक्सटी के नीचे भी एक बार आना चाहिए मेरे ख्याल से, <clears throat> तब देखेंगे प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए। तो कल के लिए क्या हो सकता है, कल कौन से लेवल पर आप इसको ट्रेड कर सकते हो वो देखेंगे।
कल अगर टाटा केमिकल्स 866 के नीचे चलता है डायरेक्ट सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 860, दूसरा रहेगा 848 और फिफ्ट और हाँ 866 के नीचे जाएगा 860 और 848, यहाँ तक आपको दो टारगेट रहेंगे। याद रखिए टाटा केमिकल्स का रेजिस्टेंस रहेगा 873.50 पैसा। जैसे ही 873.50 पैसा के ऊपर चलता है आप लोग, सॉरी 872.50 पैसा, जैसे 872.50 पैसे के ऊपर चलता है बाई करिए। 878 फिर 95 पैसा और 891.90 पैसा। याद रखिए 872.50 पैसा के ऊपर अगर चलता है टाटा केमिकल्स बाई कर सकते हो। ज़्यादा बड़ा टारगेट के ऊपर की उम्मीद मत करना, उसी के आसपास से नीचे आने के चांसेस हैं। 878.95 पैसा तक टारगेट है और 891.90 पैसा यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। तो गाइस अगर मेरा वीडियो को पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर करके रखिए। साथ ही साथ किसी को अगर फ्री Telegram चैनल ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। और उसके साथ साथ अगर किसी को पेड सर्विस भी मेरा ज्वाइन करना है ट्रेडिंग के लिए, तो टेलीग्राम में ज्वाइन होने के बाद मेरा नंबर वहाँ पर मिलेगा, आप लोग मुझे संपर्क कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।